जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग percentage के कुछ सवाल को सॉल्व करेंगे। बहुत ही आसान तरीके से आपको बताया जाएगा। देखिए, pratishat में जितने टाइप्स के सवाल बन सकते हैं उन टाइप उन टाइप का सवाल को इसमें लिया गया है, इसलिए आप अच्छे से इस वीडियो को पूरा देख लीजिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ठीक है, तो चलिए एक एक करके शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर यदि आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे लाल कलर का बटन दिया हुआ उसे दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी मैं इस तरह का नॉलेजफुल वीडियो लेकर आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। यहाँ पर जो सवाल आपको लिया गया है, सभी सवाल आपस में अलग अलग है और अलग अलग टाइप से है, तो एक एक करके समझते हैं। सबसे पहला जो सवाल है हम लोग का कह रहा है कि 40 pratishat को भिन्न में बदलिए, जो कि बहुत ही आसान है। ठीक है, इसको आप तुरंत में बना सकते हैं। 40 pratishat को भिन्न में बदलने के लिए कहा जा रहा है, तो सबसे पहले एक कंसेप्ट आप समझ लीजिए। pratishat का मतलब होता है 100। कितना होता है? 100। कहने का मतलब ये हुआ कि जहाँ pratishat को हटाएंगे वहाँ पर हमको नीचे में 100 रखना पड़ेगा, और अगर 100 के बदले 100 को हटाएंगे तो ऊपर में pratishat रखना पड़ेगा। ठीक है, यही कंसेप्ट है। pratishat का मान सीधा सीधा आप याद रखेंगे कितना होता है, 100 होता है। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि 40 pratishat को भिन्न में बदलिए, तो 40 यहाँ पर लिखिए, ठीक है, और pratishat है तो pratishat लगा दीजिए। अब इसको देखिए भिन्न में कैसे बदला जा सकता है, तो 40 और ये pratishat जो है इसको हटाएंगे तो नीचे में हो जाएगा 100। ठीक है, समझ में आ रहा है? तो ये 100 हो गया, तो ये एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा। अब बचा ऊपर में 4, नीचे में बचा 10। अब देखिए किसी और संख्या से कट रहा है, कट रहा है किससे, तो 2 से, तो 2 दूना होता है 4, 2 पंचा होता है 10। तो हम लोग का जो आंसर आया भिन्न में जो आंसर आया कितना, दो बट्टे पाँच, यही हो गया आंसर। चूँकि भिन्न का क्या परिभाषा, जो पी बट्टे क्यू के रूप में हो, तो पी बट्टे क्यू के रूप में आ गया, तो यही हम लोग का आंसर हो गया, pratishat को भिन्न में बदल दिए। ठीक है, अब इसी का जस्ट उल्टा सवाल है 2 नंबर में आपको कि आठ बट्टे पाँच को pratishat में बदलिए। तो इसको क्या करना है, आठ बट्टे पाँच है तो यहाँ आठ बट्टे पाँच लिख लीजिए। इसको बदलना है किसमें, pratishat में। आपको अभी तुरंत बताए थे, जब हम लोग को pratishat हटाना हो तो 100 लिखेंगे, जब pratishat जोड़ना है, ठीक है, जब pratishat जोड़ना है तो यहाँ पर 100 गुना कर देंगे। ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा 100। चूँकि pratishat में बदल रहे हैं, यहाँ पर pratishat हटा रहे हैं, तो pratishat हटा रहे हैं नीचे में 100 हो जाएगा, और pratishat जोड़ रहे हैं तो ऊपर में गुना के रूप में 100 हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा कितना, इसको pratishat में बदलने के लिए आपको इस 5 से कटाइए, इसको कितना बार में कट जाएगा, तो 20 बार में कट जाएगा 100, चूँकि 20 पंचा होता है 100। और अब बच गया क्या, 8 गुना में 20, ये हो जाएगा आठ दूना सोलह, यानी कि 160 परसेंट, यही आंसर हो जाएगा। ठीक है, 160 pratishat. ठीक है, चलिए अब यहाँ तीसरा नंबर का सवाल है कि 400 का 25 pratishat कितना होगा। तो इसको यहाँ पर नीचे में हम लोग सॉल्व करते हैं। 400 का 25 pratishat कितना होगा निकालने के लिए कहा जा रहा है, तो यहाँ पर सॉल्व करते हैं। 400 का कह रहा है यहाँ पर, का जहाँ लगा हुआ वहाँ गुना के चिन्ह देना है और 25 प्रतिशत, तो 25 लिखेंगे, प्रतिशत हटाएंगे तो नीचे 100 आएगा, ठीक है, 100 आ गया। अब देखिए डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल हो जाएगा, कट जाएगा, तो बचा हुआ क्या, चार बचा गुना में पच्चीस बचा। चूँकि नीचे में एक है, इसका एक का कोई वैल्यू नहीं होता, इसलिए एक नहीं लिखेंगे। तो हम लोग को हो गया कितना, पच्चीस चौका होता है एक सौ, एक सौ आंसर हो जाएगा। कितना नंबर सवाल का, तीसरा नंबर का। बहुत ही आसान तरीके से आप बना सकते हैं। का यहाँ पर लिखा हुआ है इसलिए गुणा का चिन्ह दे देना है और जो कंसेप्ट आपको प्रतिशत में बताया जा रहा है वही कंसेप्ट लगा देना है, ठीक है। चलिए चौथा नंबर सवाल में देखिए, चौथा नंबर में कह रहा है कि 500 का कितना प्रतिशत 25 होगा। तो यहाँ पर आपको का कितना प्रतिशत कह रहा है, कितना जैसे लग गया, यहाँ पर कितना लगा तो x लगा देंगे, ठीक है, x मान लेंगे इसको, ठीक है। X प्रतिशत क्या होगा, 25 होगा। X मान के चलते हैं अभी, चूंकि मान निकालना है हम लोग को, इसलिए हम लोग x मान के चलेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे 500 का x प्रतिशत बराबर 25, ठीक है, समझ में आ रहा है। चलिए अब ये हो जाएगा 500 का का यहाँ पर चिन्ह है तो यहाँ का के बदले क्या करेंगे, गुना का चिन्ह लगाते हैं, ठीक है। और x प्रतिशत है तो x रखेंगे ऊपर में, प्रतिशत हटाएंगे तो नीचे हो जाएगा 100 और बराबर में 25 है तो 25 लिख दीजिए। चलिए 100 से 100 कट जाएगा यहाँ पर, यानी कि दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा। बचा क्या, बचा हुआ है पाँच गुना में x बराबर में 25। हम लोग को x का मान निकालना है तो x इस साइड रखेंगे और बराबर में 25 है, 25 के नीचे आ जाएगा 5, चूँकि 5 जो है इधर गुना में है, इधर आएगा तो भाग में आ जाएगा। तो इसको काट दीजिएगा तो आंसर निकल जाएगा पाँच पाँच पचे पच्चीस, यानी कि x का जो मान निकला हम लोग को पाँच निकला, तो यही पाँच प्रतिशत हम लोग का आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है। चलिए अब पांचवा नंबर सवाल देखिए क्या कह रहा है। पांचवा नंबर सवाल थोड़ा लंबा है, देखने में लंबा लग रहा है, लेकिन इसको आसानी से आप, आप जो है सॉल्व कर सकते हैं। 1600 का 20 प्रतिशत का 40 प्रतिशत क्या होगा। जैसे तीन नंबर बनाए थे वैसे पाँच नंबर बनेगा, बस इसमें एक टर्म को ज़्यादा लिख दिया दिया गया है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर 1600 है, का लग, लगा हुआ है तो का के बदले गुना, और 20 प्रतिशत है तो यहाँ पर 20 लिखिए और प्रतिशत के बदले नीचे में 100 आ जाएगा, और फिर का लगा हुआ है तो फिर, फिर यहाँ पर गुना का चिन्ह होगा, और 40 प्रतिशत है तो 40 लिख करके क्या करेंगे, नीचे में 100 दे देंगे। ठीक है, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलिए दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा। अब यहाँ पर देखिए एक जीरो से इस एक जीरो कैंसिल कर सकते हैं और यहाँ पर एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, नीचे में हर कुछ कट गया, नीचे में अब कुछ भी नहीं बचा हुआ है। ऊपर में बचा हुआ कितना, सोलह गुना में दो, फिर गुना में चार, है ना। तो ये इसको कितना हो जाएगा, यहाँ पर देखिए सोलह गुना दो करेंगे तो सोलह दुना होता है बत्तीस, यहाँ पर बत्तीस, फिर गुना चार है तो गुना में चार दे दीजिए। तो बत्तीस को जब गुना चार से करेंगे तो ये हो जाएगा कितना, चार दुना हो जाएगा आठ और चार तिया हो जाएगा बारह, एक सौ अट्ठाईस, यही आंसर हो गया। ठीक है, तो इस तरीके से आप जो है प्रतिशत का अलग-अलग टाइप का सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। अगर किसी टाइप में आपको दिक्कत हुआ समझने में तो आप वीडियो को पीछे करके भी इसको दोबारा से समझ सकते हैं ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाए। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आज के इस वीडियो से आपको अच्छा खासा जानकारी मिला होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी मैं इस तरह का नॉलेजफुल वीडियो लेकर आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।